2018 की बात है जब यूएस के ब्रेजिडेंट डॉनल्ल ट्रम्प ने ब्यॉरप में नेटो समिट में जाकर नेटो के सेक्रेटरी जनरल के साथ एक मीटिंग करी इस मीटिंग के दौरान ट्रम्प ने नेटो के सेक्रेटरी जनरल को बहुत ही स्ट्रिक टोन में ये कहा कि European countries अपने defense पर बहुत कम expenditure कर रहे हैं और इसकी वज़े से USA के taxpayers पर इसका बार परता जा रहा है उनका कहना ये था कि जब European countries ही अपने defense के लिए खर्चा नई कर रहे हैं तो USA भी NATO पर millions of dollars का expenditure करके रश्या के खिलाफ उनका defense क्यों करें अब ये NATO North Atlantic Treaty Organization को कहा जाता है जो एक military alliance है 32 countries के बीच में इस 75 years old treaty का main वकसर है member countries को protect करना किसी भी order attack के time पर यानि किसे भी एक NATO member country पर किया गया attack सारी की सारी NATO countries के खिलाफ मना जाएगा अब Trump के according उन्होंने अपने term में इन European countries को force कर दिया था कि वो उनका defense budget बढ़ाए तब ही वो उनकी protection करेंगे अब जब डॉनलर्ड ट्रॉम्प के president बनने के chances बहुत जादा हाइव हो चुके हैं तो यॉरप भी थोड़ी बहुत anxiety पी करी रहा है क्योंकि first of all they know कि USA की आने वाले टाइम में help की कोई guarantee रही होने वानी और तिसी लिए France जैसे बड़ी बड़ी countries के leaders भी कह रहे हैं कि Europe should become more self-dependent दूसरा, रशिया ने जब से Ukraine पर attack करा है तब से EU के eastern border पर एक danger मंदरा रहा है जो इनके इनके बहुत चिमता जनक है देखी अगर कोई भी geopolitics की समझ रखता है तो उसे समझ आ ही जाएगा कि USA अब रशिया से ज़ादा चाइरा के dominals को counter कंडे पर ध्यान देता है और इसलिए वो Indo-Pacific region में ज़ादा active होता जा रहा है जिसकी वज़़े से Europe neglect होता जा रहा है अला कि अभी भी USA का share NATO के defense में सबसे ज़ादा है पिछले ही साल इनोंने 567 million dollars spend किया था NATO के defense पर जो कि बाकि सारी NATO countries के expenditure से भी ज़ादा है बट आने वाले टाइम में इस बात की कोई guarantee नहीं है क्योंकि ना तो हम NATO का साथ देने वाले प्रेसिडेंट जो बाइडन इनेशनल नर्ड रहे है और ना ही इस बात का कोई खास अंदाजा लगाए जा सकता है कि अपिर कमला हैरिस प्रेसिडेंट बन भी जाती है तो नेटो के लिए वही म्यूज रखेंगी जिस तरह के के बाइडन रखते हैं या विल नहीं यही सब देखते हुई नेटो की सबी यूरूपियर अलाइट कंट्रीज ने 2024 में अपनी GDP का 2% डिपेल्स पर स्पिन्ट किया है जो अपने आप में historic चीज है इसके अलावा यूरूप ने हाली में यह भी डिसाइड किया है कि वो आने वाले टाइम में अपने air defense का production locally यूरूप में ही करेंगे और USA पर अपने dependency काम कर देंगे इन फाक्ट यूरूप के कुछ foreign policy thin tanks के वारें तो यूरूप तो अब अपने military equipments, military personnel और technological capabilities में increments और improvements करने ही होंगे और यह सब सिर्फ इसलिए नहीं कि Trump वापस आ सकते हैं बट यूरूप को future proof और sad dependent बनाने के लिए यूरूप से बर over dependency का result dangerous हो सकता है और ये बात यूरूप को हाली में दिख भी गए थी जब US के Parliament में Ukraine को दी जाने वाली 61 million dollars की military aid block कर दी गए थी क्योंकि opposition party चाहिए थी कि ruling government इस amount को domestic issues पर खर्च करे Eventually ये amount release कर दी गए थी बट Trump के वापस लॉटने के बाद ये सब चीज़ें बहुत कहमन हो सकती है and Europe is worried about that With that said, I hope आपको आज की इस वीडियो में समाझ आवे हैं होदा कि यूरूप को आज का किस बाद की anxiety हो रही है If yes, please consider subscribing to our channel across for more such informative videos Until then, it's me Yukash signing off for this one Meet you in the next one Ta-da, bye-bye